हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं mini masala idli. तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक कटोरी सूजी, आधा कटोरी दही, नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और सरसों। एक प्याज बारीक कटा हुआ, आधा टमाटर बारीक कटा हुआ, एक हरी मिर्च कटी हुई और थोड़ा सा धनिया पत्ता। इसे हम रिफाइन तेल में बनाएंगे। सबसे पहले एक बर्तन में हम सूजी लेंगे। इसके बाद इसमें दही डाल देंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इडली का बैटर बनाएंगे। पानी हम एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो बैटर पतला हो सकता है। इसे अच्छे से फेंटेंगे। इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। इसके बाद हम एक कढ़ाई या तवा को गर्म करेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल को अच्छी तरह से फैला लेंगे। इसके बाद हम चम्मच की सहायता से सूजी के छोटे-छोटे इडली बनाएंगे। इसके लिए हम एक चम्मच भरकर बैटर लेंगे और कढ़ाई में डालकर गोल शेप बना देंगे। इस तरह से हम सारे इडली को डालेंगे। एक साथ ज़्यादा इडली नहीं बनाएंगे, हम एक बार में पाँच से छः इडली बनाएंगे। ढक्कन लगा देंगे और एक मिनट तक ढककर पकाएंगे। हम देख सकते हैं कि इसमें भाप बन गई है और इडली भाप में पक रही है। इसके बाद हम ढक्कन हटाएंगे और सभी इडली को पलट देंगे। हम देख सकते हैं कि इसमें गोल्डन स्पॉट आ गए हैं, यानी इडली नीचे से अच्छे तरह से पक गई है। इसके बाद हमें इसे दोनों तरफ से अच्छे से पकाना है। इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे और बाकी की सारी इडलियाँ भी बना लेंगे। हमारी सारी इडलियाँ बन गई है। अब हम इसका मसाला बनाएंगे। इसके लिए हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच सरसों के दाने डालेंगे। सरसों के दाने चटकने लगे, इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे। थोड़ी देर भूनेंगे, फिर इसमें टमाटर डाल देंगे।
साथ ही हम इसमें स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इन सबको अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें आधा कप के जितना पानी डालेंगे। थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ हम देख सकते हैं कि टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें सारी इडलियाँ डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए ढक्कन लगाकर ढक देंगे। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और गैस ऑफ कर देंगे। हमारी mini masala idli बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.